Hello students, welcome to the channel Learnerbeegyaan. So बेटा आज हम पढ़ेंगे session three, create and use template. Previous two section में हमने ये बात की थी कि हम राइटर में स्टाइल्स कैसे यूज़ कर सकते हैं, इमेजेस के साथ कैसे काम कर सकते हैं राइटर में। ये सेशन आपका थोड़ा डिफरेंट है। इसमें हम बात करेंगे कि हम टेम्पलेट को कैसे Create कर सकते हैं और कैसे उन टेम्पलेट्स का हम यूज़ कर सकते हैं। सिंपल वर्ड्स में टेम्पलेट का मतलब ये होता है कि एक ऐसा डिज़ाइन जिससे हम सिमिलर आइटम्स को Create कर सकें। So what are templates? Document template बेटा आपका एक ब्लूप्रिंट होता है। Blueprint in the sense means किसी चीज़ का एक सैंपल बनाना। अगर आप कोई भी घर बनवाते हो, कोई भी चीज़ बनवाते हो, अगर घर का आप एक नक्शा बनाते हो, एक ब्लूप्रिंट बनाते हो उसका एक पेपर पे, उस हिसाब से आप अपने घर को डिज़ाइन करते हो। तो वही ब्लूप्रिंट मीन्स आप किसी चीज़ का एक सैंपल आप Create कर दो किसी पेन पेपर कॉपी पे या किसी भी चीज़ पे, और उस चीज़ को उसके अकॉर्डिंग उसमें फॉर्मेटिंग फीचर्स लगा करके, उनके हेडर फुटर, उनके स्टाइल्स लगा करके, मैक्रोज लगा करके आप एक्चुअल डॉक्यूमेंट को, आप एक्चुअल घर को बना सकते हो एक नक्शे को देख करके। तो यही होता है आपका डॉक्यूमेंट टेम्पलेट। तो अब हम बात करेंगे एडवांटेजेस ऑफ टेम्पलेट्स की। टेम्पलेट्स के थ्री एडवांटेजेस हैं आपके। पहला आपका है कि आपका जो टेम्पलेट्स है वो सिंप्लीफाई करता है आपके डॉक्यूमेंट के क्रिएशन को। मींस जो आपके प्री डिफाइंड, मतलब जो पहले से आपके टेम्पलेट्स बने हुए हैं आपके सिस्टम में, आपके कंप्यूटर में, तो आप अब वो बने हुए हैं तो आपको क्या करना है, उनको ओपन करना है और उसके बाद उनको अप्लाई कर देना है। तो इससे आपका टाइम भी बचेगा, आपका काम भी बहुत जल्दी हो जाएगा, एक्यूरेट टाइम में आप अपना काम करके फिनिश करके कंप्लीट कर दोगे। दूसरे पॉइंट में भी यही लिखा है कि टेम्पलेट्स आपका टाइम सेव करता है, आपका मनी सेव करता है। ऑब्वियस सी बात है, जो चीज़ ऑलरेडी क्रिएटेड है पहले से उसको बार बार आपको Create करने की ज़रूरत नहीं है। रेडीमेड चीज़ें आपकी क्रिएटेड हैं, उसमें चार पांच तरीके के टेम्पलेट बने, आपका उन्हीं उन्हीं में से काम हो गया, तो आपका टाइम भी सेव हो गया, आपका मनी भी सेव हो गया, क्योंकि आपको कोई भी अलग टाइप की चीज़ें खरीदनी नहीं पड़ी मार्केट से जाकर कि आपने उसमें अप्लाई करी हो। थर्ड है आपकी, वो ऑफर करता है आपको consistency and clarity. That means कि अगर आपका टेम्पलेट बन चुका है एक स्टैंडर्ड फॉर्म में आपका बन चुका है, अब आप उसको सारे डॉक्यूमेंट्स में अप्लाई कर सकते हो। उससे आपकी क्लियरिटी और आपका लेआउट, लुक एंड फील बहुत अच्छा रहेगा। मीन्स कि कभी किसी टेम्पलेट में ये नहीं होगा कि लाइन उधर इंक्रीज़ हो रही है या उधर का जो कलर है टेम्पलेट का वो बहुत ज़्यादा डार्क है, उसकी ब्राइटनेस बहुत हाई है, तो ये सारी चीज़ें नहीं होंगी। एक बार टेम्पलेट बन जाएगा तो वो आपके सारे डॉक्यूमेंट्स पे अप्लाई हो जाएगा, तो इससे क्लैरिटी एंड कंसिस्टेंसी आपकी वही बनी रहेगी। अब हम बात करते हैं using pre defined templates. Pre defined templates मतलब ये होता है जो पहले से आपके सिस्टम में बने हुए हैं। मीन्स ओपन ऑफिस जो आपका ओ आर जी है, जो आपका अपाचे राइटर है, उसने ऑलरेडी कुछ प्री डिफाइंड टेम्पलेट्स अपने उसमें बना रखे हैं ऐप में, जिससे कि आप उनको लगा सकते हो। तो इसे हम प्रैक्टिकल विजुअलाइजेशन से आपको पढ़ाएंगे।
अब जैसे यहाँ पे आपके स्टेप्स लिखे हैं, स्टेप वन आपका लिखा है कि आपको फाइल में जाना है, न्यू में जाना है, टेम्पलेट्स एंड डॉक्यूमेंट्स में जाना है, फिर आपको टेम्पलेट्स ओपन करना है, तो ऐसे डायलॉग बॉक्स आपका ओपन होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप प्रैक्टिकली देखिए। अब बेटा आप ये देखिए, मैंने यहाँ पे अपाचे डाउनलोड कर रखा है, मैं टेक्स्ट डॉक्यूमेंट में गई, ठीक है, तो ये आपका टेक्स्ट डॉक्यूमेंट ओपन हो गया। अब इसमें मैं क्या करूँगी, मैं फाइल में जाऊँगी। फाइल में जाने के बाद मुझे किसमें जाना है, न्यू में जाना है। तो फाइल में जाके हम न्यू पे आएंगे। जैसे ही हम न्यू पे आएंगे हमें यहाँ पे नीचे ऑप्शन दिखेगा टेम्पलेट्स एंड डॉक्यूमेंट्स, इस पर हम क्लिक करेंगे। तो जब हम टेम्पलेट्स एंड डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करेंगे तो हमें ऐसा टाइप का डायलॉग बॉक्स ओपन होकर के आएगा, ठीक है। ये आपके टेम्पलेट्स हैं, तो यहाँ पे दिखा रहा है कि हमारे पास इस टाइप के टेम्पलेट्स हैं। ये देखिए, मैं बैक करती हूँ यहाँ से। आपके पास माई टेम्पलेट्स है, प्रेजेंटेशन बैकग्राउंड्स हैं और प्रेजेंटेशन है। तो मैं प्रेजेंटेशन पे गई जैसे कि, ठीक है, तो वहाँ पे दो टाइप की प्रेजेंटेशन बनी हुई है, एक इंट्रोड्यूसिंग अ न्यू प्रोडक्ट है, एक रिकमेंडेशंस ऑफ अ स्ट्रैटेजी। तो मैं गई introduction to a new product, तो इसमें ये देखिए इसका प्रीव्यू बन करके आ गया कि एक न्यू प्रोडक्ट है, इसकी हॉपिंग होगी, ये इसकी हॉपिंग है, ठीक है, ये सारी चीज़ें इसकी आ रही हैं। तो आप इसको ओपन करोगे, तो जब आप इसको ओपन करोगे तो ये आपके सिस्टम में कुछ ऐसे ओपन होकर के आएगा कि आपका न्यू प्रोडक्ट है, आप इसकी टाइटल है आप यहाँ पे दे सकते हो, आपका लॉन्ग टर्म गोल क्या है कि आपके इंटेंडेड गोल्स होने चाहिए, ठीक है, कस्टमर की विश क्या है कि कस्टमर की नीड्स एंड उसकी रिक्वायरमेंट्स पूरी हो, ये उसकी विश होती है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे करके एक आपका एक सैम्पल ओपन होकर के आ जाएगा। ये सैम्पल आपका पूरा सेवन पेजेस का सैम्पल है, यहाँ पे देखिए सेवन स्लाइड्स हैं यहाँ पे, ठीक। तो ये सेवन पेज का आपका पूरा सैम्पल ऑलरेडी Create कर रखा है, ओपन ऑफिस इम्प्रेस की तरफ से ये बना हुआ है। तो आप इसमें अपने तरफ से चीज़ें एडअप कर सकते हो और उसको और अच्छा एंड अट्रैक्टिव बना सकते हो। तो ये आपके प्री डिफाइंड चीज़ें हैं, मतलब पहले से बनी हुई हैं, ये आपको बनाना नहीं पड़ेगा। तो ये आपका था यूजिंग प्री डिफाइंड टेम्पलेट्स। अब हम बात करेंगे क्रिएटिंग अ टेम्पलेट, मतलब टेम्पलेट को आप कैसे Create करोगे। तो Create करने के लिए भी आपके कुछ स्टेप्स हैं जो आपको फॉलो करने पड़ेंगे। तो जो इसमें ये सब लिखी हैं कि आपको ओपन करना है कुछ न्यू या एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट है आपका, उसमें आप लेटर या कोई भी नोट टाइप के डॉक्यूमेंट को लिख दो और फिर उसको ऐसे से जा करके वहाँ सेव कर दो। ये सब मैं प्रैक्टिकली आपको करके दिखाती हूँ। Let's see. For example अब हम यहाँ पे खुद से अपने लिए एक टेम्पलेट Create कर रहे हैं। तो मैं क्रोम में गई, क्रोम में मैंने एक बिजनेस लेटर सर्च कर रखा है, ठीक है। ये एक तरीके का आपका लेआउट है कि कैसे फॉर्मेट है आपका, कि बिजनेस लेटर कैसे फॉर्मेट में होता है। तो ये मैंने सर्च कर रखा है, इसको मैं जा करके वहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दूंगी आपके open office O R G writer पे। मैंने वहाँ से कॉपी किया और उसके बाद मैं इसको यहाँ पे आकर के मैंने इसे पेस्ट कर दिया, ठीक है। तो जब मैंने इसे पेस्ट कर दिया तो ये आपके डॉक्यूमेंट पे ये सैम्पल आपका अप्लाई हो गया।
कि ये आपका बिजनेस लेटर का सैंपल था। अब आप इस टेम्पलेट को सेव कर सकते हो और उसको कैसे सेव करोगे उसके लिए आपको कुछ स्टेप्स हैं जो फॉलो करने पड़ेंगे। आप फिर से फाइल में जाओगे, फाइल में जाने के बाद आपको जाना है टेम्पलेट्स में। ये आपके टेम्पलेट्स है। टेम्पलेट्स में जाने के बाद आपको यहाँ पे दिख रहा होगा सेव का ऑप्शन, ठीक है। आप जब सेव पे क्लिक करोगे तो आपको बोलेगा कि आप न्यू टेम्पलेट Create कर रहे हो। आप इसका नाम क्या, पहले से ऑलरेडी बिजनेस लेटर डिफाइन है टेम्पलेट में, इसका हम नाम रखते हैं बिजनेस लेटर वन या टू के नाम से, रीनेम करेंगे इसे। तो मैंने इसका नाम बिजनेस लेटर वन रख दिया है और अब मैं जा कर के, तो जब हमने इसको नाम दे दिया बिजनेस लेटर वन से, अब हम जा कर के इसे ओके कर देंगे। तो अब ये आपका टेम्पलेट जो है Create हो गया आपके ओपन ऑफिस राइटर में। तो इसी तरीके से आप बहुत सारे सैम्पल्स को ला करके टेम्पलेट में अप्लाई कर सकते हो। एक मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने एक टेम्पलेट बनाया था बिजनेस लेटर के नाम से, वो मैं ओपन करके दिखाती हूँ आपको। आप गए फाइल में, फाइल में जाने के बाद टेम्पलेट में गए आप, आप जाओगे न्यू में, न्यू में जाने के बाद फाइल में आने के बाद न्यू में जाओगे, न्यू में आने के बाद टेम्पलेट्स एंड डॉक्यूमेंट्स में जाओगे, टेम्पलेट्स एंड डॉक्यूमेंट्स में आने के बाद यहाँ से बैक करेंगे, ये है माई टेम्पलेट्स, मतलब जो हमने Create कर रखे हैं। इसमें हम जब क्लिक करेंगे तो हमारे पास बिजनेस लेटर वन है जो अभी हमने खुद Create किया सामने आपके। ये बिजनेस लेटर वन पहले से क्रिएटेड था, ठीक है। अब हम इसे ओपन करते हैं तो ये देखिए आपका बिजनेस लेटर यहाँ पे ओपन है। तो बेटा ऐसे बहुत सारे टेम्पलेट्स आप खुद Create कर सकते हो और उन्हें आप अप्लाई कर सकते हो अपने डॉक्यूमेंट्स पे, ठीक है। अब हम बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक है आपका setting up default template. Default template आपका मतलब बाई चांस या कुछ बाय डिफ़ॉल्ट सिस्टम की तरफ से कुछ टेम्पलेट आपका बन गया, तो उसके लिए आपको क्या प्रोसेस फॉलो करना है। आपको फाइल में जाना है, टेम्पलेट में जाना है, आपको ऑर्गेनाइज में जाना है, फिर वहाँ पे आप टेम्पलेट मैनेजमेंट डायलॉग बॉक्स आपका अपेयर हो जाएगा। वहाँ पे आपको जितने भी फोल्डर्स कंटेनिंग है उस पर double click, left click, right click करके आप चीज़ों को ऑर्गेनाइज कर सकते हो। उसको भी मैं दिखाती हूँ करके। बेसिकली डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट का एक एडवांटेज ये है कि अगर आपने बाय डिफ़ॉल्ट एक टेम्पलेट अपना ऑर्गेनाइज कर दिया है तो आप अगली बार या जितनी भी बार कोई भी डॉक्यूमेंट Create करोगे अपने ओपन ऑफिस राइटर में, तो वो बाय डिफ़ॉल्ट उसको उसी फॉर्मेट में बना देगा जिस तरीके से आपने उसको डिफ़ॉल्ट में करने को बोला है। मतलब कोई भी चीज़ को फिर से आपको बार बार इफेक्ट को अप्लाई नहीं करना पड़ेगा, वो समझ जाएगा अगर आपने न्यू डॉक्यूमेंट Create किया है तो उसको उसी वे में उसको बाय डिफ़ॉल्ट उसको उस चीज़ को अप्लाई कर देना है। तो वही चीज़ है।
डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट लगाने के लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। पहले आप फाइल में जाओगे, फाइल में जाने के बाद आप जाओगे टेम्पलेट्स में, टेम्पलेट्स में जाने के बाद आप जाओगे ऑर्गेनाइज में, ऑर्गेनाइज में जाने के बाद ये आपका template management dialog box appear हो जाएगा। यहाँ पे जाने के बाद आप माई टेम्पलेट्स में जाओगे। माई टेम्पलेट्स में आपको दो वैरायटीज़ के मिलेंगे जो हमने ऑलरेडी Create करे थे, business letter one and business letter. तो यहाँ पे जाकर के आप बिजनेस लेटर वन अगर आपने क्लिक किया कि आपको ये अप्लाई चाहिए अपने पे या बिजनेस लेटर वन पे किया, तो आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको दिखाएगा सेट एज डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट। जब आप सेट एज डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट पे क्लिक कर दोगे तो नेक्स्ट टाइम आप जब भी कोई भी डॉक्यूमेंट Create करोगे या ओपन ऑफिस राइटर में टाइप करोगे, लिखोगे जो भी, तो आप जा कर के फाइल में न्यू कमांड पे जा कर के इस टेम्पलेट को तुरंत Create कर लोगे, तुरंत अपने डॉक्यूमेंट पे देखोगे कि ये आपके डॉक्यूमेंट पे अप्लाई हो गया है। तो ये फ़ायदा होता है आपका डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट का, आपका टाइम सेव करता है, आपकी एफिशिएंसी और सारी चीज़ों को इंक्रीज़ करता है। तो बेसिकली आपके इस चैप्टर में बेटा यही सब था, Create Andusetemplate, ठीक है, यही सारी चीज़ें थी, कुछ ज़्यादा खास नहीं। तो thank you for watching this video, please do subscribe and like my video and please share with your friends also. And अगर आपको कोई भी क्वेरीज हो तो आप बेटा प्लीज़ ज़रूर से कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, जो भी आपको प्रॉब्लम्स हो, कोई भी दिक्कत आ रही हो तो। Thank you so much.